हम्म। आपने Requirements इस तरह लिखनी है कि आपके आगे हर एक लेवल के डेवलपर को जी कर लिया, हर एक लेवल के डेवलपर को जो वो बात है वो इजीली समझ आए कि आपने क्या लिखा हुआ है। क्यों? क्योंकि जो आपका SRS document है यही आगे जो है ना वो ट्रैवल करेगा, आप नहीं जाएंगे आगे। डिजाइनर के पास आप खुद नहीं जाएंगे, कोडर के पास आप हर, हर वक्त बीइंग analyst आप खुद नहीं बैठे रहेंगे, या आपका जो क्लाइंट है वो नहीं बैठा रहेगा। आपका जो रिटन डॉक्यूमेंट है वो इतना अच्छा लिखा हुआ होना चाहिए कि वो जो है ना वो हर एक बंदा उसको जो है, चाहे वो क्लाइंट है, चाहे आपका डेवलपर है, चाहे आपका डिजाइनर है, चाहे आपका कोडर है, चाहे फ्रंट एंड डेवलपर है, चाहे टेस्टर है, चाहे यूजर मैनुअल राइटर है, चाहे टेक्निकल स्टाफ के लोग हैं, कोई भी stakeholder है आपका, ठीक है, वो उसको जो है ना अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर सकें। अब यहाँ पे आप देखें सामने, आप, आपको याद होगा कि जो विजन डॉक्यूमेंट था, विजन डॉक्यूमेंट के अंदर हम जो बात करते हैं ना वो फीचर्स की बात करते हैं, ठीक है, software requirements की बात नहीं करते। आपको अच्छी तरह पता है कि जो फीचर्स हैं वो एब्स्ट्रैक्ट होते हैं, एब्स्ट्रैक्ट लेवल पे होते हैं फीचर्स, और जो software requirements होती हैं वो बहुत डिटेल्ड होती हैं, ठीक है। फीचर्स को ना आप User Level Requirements भी कहते हैं, यूजर Requirements भी कहते हैं, फीचर्स को आप यूजर Requirements भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? उसकी वजह ये है कि जब यूजर आपको बता रहा होता है ना कि मुझे ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, तो वो बड़ी एब्स्ट्रैक्ट टर्म में आपको बताता है, वो इतनी डिटेल्स आपको नहीं बताता। फिर बीइंग अ सिस्टम analyst या बीइंग अ बिजनेस analyst, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप फिर उन डिटेलिंग को जो है ना जिसके ऊपर आप ध्यान रहें और उस डिटेलिंग को जो है ना आप डॉक्यूमेंट करें। ये अब आपकी जिम्मेदारी है बीइंग अ Requirement analyst. तो इसलिए फीचर लेवल पे जो Requirement लिखी जाती है ना उसको आप क्या कहते हैं, यूजर Requirement. और जो सिस्टम लेवल की, जो software लेवल की फिर डिटेल्स आप देते हैं उसको आप क्या कहते हैं, software requirements या सिस्टम Requirements. अब जैसे एग्जांपल भी लिखी हुई है सामने कि User Level Requirement है क्या। आप देखिए वन, जैसे हमने आपको याद है एक्टिविटी भी की थी, वन हमने एक फीचर लिखा, उसके बाद 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, वो क्या था? वो सारा उस फीचर को जो था वो क्या कर रहा था, डिटेल्स ऐड कर रहा था उसके अंदर। याद है ना आपको वो जो हमने मोबाइल फोन वाली एग्जांपल देखी थी, 1.1, 1.2, 1. याद है ना, वो सब याद रखना है आपने, उसी के ऊपर बेस करके हम आगे चल रहे हैं। अब User Level Requirement क्या है? User Level Requirement ये है कि एक सिस्टम है जो जनरेट कर रहा है monthly management report showing the cost of drugs prescribed by each clinic during the month। ठीक है, जितने भी क्लिनिक्स एक मंथ के अंदर जो है वो ड्रग्स जो है वो प्रिस्क्राइब करते हैं, महीने के एंड में जो है वो मैनेजमेंट एक रिपोर्ट जो है ना वो जो है ना जनरेट करेगी। अब ये क्या है, ये User Level Requirement है। अब ये एक फीचर है, आप ये समझें, फीचर कह लें या इसको User Level Requirement कह लें। फीचर एक दो लफ्जों का होता है, User Level Requirement उसको थोड़ा सा मजीद आप मतलब कह लें कि फैला लेते हैं। और फिर software requirements तो फिर हर एक चीज की डिटेल आपने देनी है, मतलब उसमें तो आपने कुछ नहीं छोड़ना। अब देखें one level User Level Requirement की आगे कितनी डिटेलिंग की हुई है। 1.1, on the last working day of the month a summary of the drugs prescribed, their cost and the prescribing clinics shall be generated. 1.1 ये हो गई कि आपका जो लास्ट वर्किंग डे है ना मंथ का, ठीक है, उसमें जो है ना उन ड्रग्स, ड्रग्स की समरी अपनी कॉस्ट के साथ जो है ना क्लिनिक्स जो है ना वो जनरेट करेंगे। ये सब ऊपर वाले फीचर की देखें मजीद डिटेलिंग हो रही है। 1.2, system shall automatically generate the report for printing after 5:30 on the last working day of the month. ये उसी फीचर के अगेंस्ट हो रही है software requirement, मगर डिटेल्स ऐड हो रही हैं। 1.3, a report shall be created for each clinic and shall list the individual drug name, the total number of prescri-, prescription, the number of doses prescribed and the total cost of the prescribed drugs. ये और डिटेल आपने ऐड की है। 1.4 में आपने और क्या software requirement ऐड की है? If drugs are available in different dose units like 10 milligrams, 20 milligrams and up to so on, separate reports shall be created for each dose unit. 1.5 क्या है? Access to all cost reports shall be restricted to authorized user listed on the management access control list. ये आप समझ रहे हैं? ऊपर एक User Level Requirement थी जिसके अंदर इतनी डिटेल नहीं थी, मगर वो सिर्फ एक लाइन में उसने जो है ना Requirement दी हुई थी। मगर ये नीचे देख रहे हैं आप डब्बा, जो सिस्टम Requirement Specification है, आपने उसके हर एक एंगल से उस User Level Requirement को System Level Requirement बनाने के लिए उसको आपने क्या किया है, डिटेल किया है। ये समझ आई है सब बच्चों को ये बात, ये एग्जाम्पल समझ आई है कि आपने हर एक सियाको सबाक उसका जो है ना आपने डिटेल जो है ना वो आपने, अ, रख दिया उसके अंदर हर ए, और इसी तरह अगर आपकी ये बात याद रखनी है, अगर आपके सिस्टम में 15 फीचर हैं, इसका क्या मतलब है, हर एक फीचर को आपने इस तरह पकड़ना है, एक फीचर को या एक यूजर Requirement को पकड़ना है आपने, और उसकी जितनी भी software requirement स्पेसिफिकेशंस हो सकती हैं ना उससे रिलेटेड, जैसे फॉर एग्जांपल फीचर नंबर 1, तो फिर क्या है, उसी फीचर या उसी User Level Requirement के आगे 1.1, 1.2, 1.3, 1.4 and up to so on, जितने भी आप डाल सकते हैं उसके अंदर उसकी उसी से रिलेटेड software requirements आपने डालनी है। क्यों डालनी है? ताकि किसी भी किस्म की जो कोई मिसकॉन्सेप्शन है या एम्बिग्विटी है या कोई, आ, कह लें कि, आ, आ, कोई, आ, इनकंसिस्टेंसी है वो जो है वो ना रहे। अच्छा, मुझे या, मुझे बताएं, आप software engineering में जब software requirements का टॉपिक पढ़ रहे थे उसमें आपने एक चीज़ ज़रूर पढ़ी होगी कि software requirement should be complete, they should be consistent, they should be, uh, understandable, they should be unambiguous. ये पढ़ा था ना आपने, ये पढ़ा था ना आपने software requirements engineering में। यही चीजें आज जो है ना वो रिवाइज हो रही हैं कि आपकी software requirements अनएम्बिगुअस होनी चाहिए, कंसिस्टेंट होनी चाहिए, कंप्लीट होनी चाहिए, करेक्ट होनी चाहिए, वैलिडेटेबल होनी चाहिए, अंडरस्टैंडेबल होनी चाहिए। ये सब क्या है, ये आप समझें कि जैसे फॉर एग्जांपल कहते हैं ना एक अच्छा मुसलमान होने के पैरामीटर्स क्या हैं। एक कहते हैं ये बंदा एक प्रैक्टिकल मुस्लिम है, के लिए आप क्या क्या चीजें उसके आप कहते हैं कि इसके अंदर ये ये जो है ना करेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए। वो पांच वक्त का नमाजी हो, अपने दुनियावी मामलात में और अपने दीनी मामलात में जो है वो फेयर हो, ऑनेस्ट हो, बिल्कुल। और बताएं, अल्लाह का खौफ रखने वाला हो, इंसाफ पसंद हो, पांच बेसिक पिलर्स को फॉलो करता हो, बिल्कुल, ईमान, ज़कात, तौहीद, हज, ये सारे, ठीक है, मॉरल वैल्यूज हो, बड़ों को इज्जत करना जानता हो, छोटों से प्यार कर, करना जानता हो, ये सब वो इंग्रेडिएंट्स, ऑनेस्टी हो, ये सब वो इंग्रेडिएंट्स हैं जो आप कहते हैं एक अच्छे मुसलमान में होने ज़रूरी हैं। अच्छा, हकूक और फ़राइज़ पूरे करने वाला हो, बिल्कुल ठीक है, शाबाश। अब अगर फॉर एग्जांपल मैं कहूँ कि एक अच्छा स्टूडेंट अच्छा अखलाक का हो, बिल्कुल, एक अच्छे स्टूडेंट में आप बताएं कि क्या क्या अखलाक या क्या क्या इंग्रेडिएंट्स होने चाहिए, तो एक अच्छा मुसलमान हो गया ना। अभी उसका मोर स्पेसिफिक वर्जन, एक अच्छे स्टूडेंट में क्या क्या होने चाहिए उसके पैरामीटर्स, ओबीडियंट हो, मेहनती हो, हाँ जी, और चलो वो तो इंसान है ना, अखलाक, डिसिप्लिन्ड हो, तरबियत उसकी अच्छी हो, रिस्पॉन्सिबल एंड पंक्चुअल हो, बिल्कुल रिस्पॉन्सिबिलिटी का एहसास हो, टीचर्स की इंस्ट्रक्शन को फॉलो करे, पंक्चुअल हो, बिल्कुल इनिशिएटिव लेने वाला हो, बिल्कुल, आ, मतलब टीचर ने अगर दो काम दिए हैं तो वो पांच करने की सलाहियत रखता हो, कि यानी कि वो कहे कि तीन मैंने खुद आगे से ना एक्सप्लोर करना है, यानी कि टीचर तो आपका समझे कि एक उंगली पकड़ के आपको खड़ा करता है ना, जो बहुत मेहनती स्टूडेंट्स होते हैं ना वो खड़े होके कहते हैं हम रिस्पेक्ट करने वाला हो, बिल्कुल हार्ड वर्किंग हो, वो कहते हैं कि हम जो है ना वो दस कदम हम और चलेंगे, हमें टीचर ने खड़ा किया ना, हम टेन स्टेप्स और लेंगे। तो ये एक अच्छे स्टूडेंट होने की निशानी है। तो इसी तरह ये जो है ना कंप्लीट हो, कंसिस्टेंट हो, अनएम्बिगुअस हो, अंडरस्टैंडेबल हो, ट्रेसेबल हो, ये सब जो इंग्रेडिएंट्स हैं ये किस चीज़ के इंग्रेडिएंट्स हैं? अच्छे software requirement Specification के, कि जो आपकी Requirements है ना वो ये सारी अगर चेकलिस्ट को फुलफिल करती है तो इसका क्या मतलब है, वो Requirements अच्छी Requirements लिखी हुई हैं। और अगर कहीं पे ये प्रॉब्लम आपको फील होता है कि वहां पे जो है ना ये वाली चीजें नहीं हो रही, तो फिर इसका क्या मतलब है कि वो अच्छी Requirements लिखी हुई नहीं है। तो इन्हीं चीजों को हम डिस्कस करेंगे आज कि पर्पस ऑफ Requirement क्या है, कि Requirements का जो मकसद है वो क्या एस्टेब्लिश कर रहा हो, क्लियर, पहली बात, कॉमन और कोहेरेंट अंडरस्टैंडिंग, ठीक है, क्लियर, कॉमन और coherent understanding of what the software must accomplish. आपके सामने क्लियर जो है चीजें हो, कॉमन, क्लियर का क्या मतलब है, कोई Requirement इनकम्प्लीट लिखी हुई ना हो, हर बात आपने कंसाइज और कंप्लीट लिखनी है।
आगे एग्जांपल्स आएंगी फिर आपको अंदाजा होगा ये मैं क्या बातें कर रही हूँ। कॉमन का क्या मतलब है कि जितने स्टेक होल्डर है ना वो एक बात को एक ही तरीके से समझ रहे हो, ये नहीं किसी को किसी तरह समझ आ रहा है और किसी को किसी तरह समझ आ रहा है। और कॉमन, सॉरी कोहेरेंट, कोहेरेंट का क्या मतलब है? कोहेरेंट मींस कि जितनी भी स्टेटमेंट्स है ना वो हर जगह पे एक ही कॉन्टेक्स्ट इस्टेब्लिश कर रही हूँ। ये ना हो कि यूज केसेस में आपने जो है ना वो कोई बात एक्सप्रेस की है तो जब आपने software requirement specification फीचर्स और software requirement specification लिखे हैं तो वो कुछ और ही बात आप कर रहे हैं। उसी से अगर आपने एक्टिविटी डायग्राम बनाई है तो आपने कोई और ही चीज जो है ना कोई और ही कॉन्सेप्ट वहां पे इंप्लीमेंट कर दी है। यूज केसेस में आपने ये लिखा था कि जो है ना एटीएम मशीन में पैसे विड्रॉ करने से पहले ना पिन एंटर करनी पड़ेगी, ये चीज जो है ना software requirement specification लिखते हुए आपने गायब कर दी। एक्टिविटी डायग्राम में पहुंचे तो आपने कहा नहीं पिन दो दफा एंटर करनी पड़ेगी, तो क्या हुआ, ये कोहेरेंट नहीं है। जो बात है वो कहीं पे कुछ लिख दी है और कहीं पे कुछ लिख दी है, तो ये जो बिहेवियर है ना ये नहीं होना चाहिए। तो इसी चीज को चेक करने के लिए ट्रेसेबिलिटी होती है कि हम ट्रेस करते हैं। अच्छा जी, अब आते हैं quality of requirements. वही बात है कि जब भी आपने quality of requirements को आपने कंपेयर करना हो कि कौन सी high quality set of requirements हैं और कौन सी low quality set of requirements हैं, तो मुख्तलिफ स्टैंडर्ड्स हैं, मुख्तलिफ चीज़ें जो है ना आपके सामने रखी हैं। I triple E का जो 830 स्टैंडर्ड है उसने आठ Quality Measures आपको बताए हैं कि किसी भी SRS को अगर आपने चेक करना है ना कि ये SRS कैसी लिखी हुई है, तो उसके आठ Quality Measures हैं जिसके थ्रू आप चेक कर सकते हैं कि ये कैसी SRS लिखी हुई है। इसी तरह रप ने उसी के अंदर, यानी कि जो I triple E का स्टैंडर्ड था उसके अंदर रप ने क्या ऐड कर दिया, अंडरस्टैंडेबिलिटी भी चेक करें कि वो अंडरस्टैंडेबल है कि नहीं है। कार्ल विगर जो बुक का राइटर है उसने जो है ना फिजिबिलिटी और नेसेसरी, के कोई Requirement ऐसी तो नहीं जो एमी खाम खा लिख दी हो जिसकी जरूरत ना हो, नेसेसिटी भी चेक कर लें। तो ये वो quality पैरामीटर्स हैं जिनके अगेंस्ट आप ना इवेलुएट करते हैं अपने SRS को कि ये SRS कोई बंदे की पुत्र SRS लिखी हुई है या एवी किसी ने जो है ना मुंह चुक के जो है ना वो इसको लिख दिया है। तो ये वो चीजें हैं जो आपने मस्ट जो है ना वो चेक करनी होती हैं। अब एक है आपका Quality Measures में जब भी बात कहूंगी तो ये क्या बात है, करेक्टनेस, एम्बिगुएट ना हो, वेरीफाइबल हो, फीजिबल हो, नेसेसरी हो, कंप्लीट हो, अंडरस्टैंडेबल हो। तो मैं Quality Measures की जब मैं बात करूंगी तो ये इन चीजों की मैं बात करूंगी, ठीक है। अब है Statement Level और Collection Level. Statement Level और Collection Level में क्या फर्क है, ये थोड़ी देर के लिए अगर आप होल्ड कर लें तो, या मैं अगर बता ही दूं आपको। Statement Level की जब बात होती है ना, Statement Level का मतलब ये है, अच्छा बल्कि छोड़ें, थोड़ा सा वेट कर लें, आगे जब ये आएगा स्लाइड में तो फिर मैं आपको बताऊंगी कि दोनों में क्या फर्क है। तो बस ये देखें कि Quality Measure Statement Level के ऊपर भी अप्लाई होते हैं और Collection Level के ऊपर भी अप्लाई होते हैं।
हाँ जी, करेक्टनेस, आप जो भी बात लिख रहे हैं वो एक्यूरेटली डिस्क्राइब करे जो कि क्लाइंट ने आपको कहा है। क्लियरली जो फंक्शनैलिटी वो आपसे अचीव करवाना चाह रहा है बीइंग अ डेवलपर, उसकी बात करेक्ट लिखें। अपनी तरफ से जो है ना बीच में तोड़ मोड़ के कुछ ना लिखें। उसकी वजह ये है कि करेक्टनेस जो है वो आगे जाके बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करती है। और वही बात है कि करेक्टनेस का क्या मतलब है, वही चीज लिखनी है जिसकी जिसको लेके सिस्टम ने आगे जो है वो बिल्ड करना है, बिल्ड होना है, सिस्टम के अंदर जो भी फंक्शन फंक्शनैलिटी इनकॉर्पोरेट करनी है आपने, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल स्टेक होल्डर ने आपको कहा था कि जी आ, क्या हो कि button all button presses within five seconds, कि जितने जो software है वो बटन प्रेस होने के पांच सेकंड के अंदर जो है ना वो रिस्पॉन्स करेगा। मगर आपने SRS में क्या लिखा है कि software shall respond to all button presses within ten seconds. तो क्या हुआ, ये Requirement सही नहीं है, इट्स इनकरेक्ट। क्यों कि क्लाइंट आपको पांच सेकंड कह रहा है और आप क्या लिख रहे हैं दस सेकंड, तो ये गलत है चीज। आपने एग्जैक्टली वही डॉक्यूमेंट करना है कि जो कि आपका क्लाइंट आपको कह रहा है। This is correctness. Okay, unambiguous. Unambiguous किससे निकला है? एम्बिगुअस से। एम्बिगुअस का क्या मतलब है? एक बात के कोई दो मतलब निकल रहे हो। आपको पता है नेचुरल लैंग्वेज में Requirements राइटिंग किसका टॉपिक था? Natural language writing of requirements कौन सा ग्रुप था जिसका ये टॉपिक था? Challenges of requirements in writing in natural language. Natural language का प्रॉब्लम ये है कि जो नेचुरल लैंग्वेज मतलब ये अंग्रेजी की जो हम जुबान लिखते हैं उसके अंदर क्या मतलब है कि उसमें जब आप चीज लिखते हैं ना तो आपको ज्यादा केयरफुल होना पड़ता है। क्यों? क्योंकि एक ही बात होती है, कभी कॉमा से या फुल स्टॉप के हटाने से, वो आपने शायद सुना होगा वो शेर के आ, क्या है वो, हम दुआ लिखते रहे वो दगा पढ़ते रहे, एक ही नुक्ते ने महरम से मुजरिम कर दिया। ठीक है, ये शेर सुना हुआ है ना आप लोगों ने, बड़ा फेमस शेर है ये, कि आप जो है ना वो सिर्फ कॉमा और उससे ही जो है ना पूरा मतलब जो है ना वो चेंज हो जाता है। बिल्कुल आयशा, जैसे फॉर एग्जांपल आपने बड़े मशहूर जुमले इस तरह के देखे होंगे, रोको मत जाने दो। अब यहाँ पे सिर्फ कॉमा की प्लेसमेंट से ना मतलब बदल रहा है कि रोको के आगे लगाओगे तो क्या बन जाएगा, रोको मत जाने दो, और रोको मत के अगर आगे लगाते हैं कॉमा तो क्या बनता है, रोको मत जाने दो। तो ये देखें, ये नेचुरल लैंग्वेज से एक ही जुमले की दो इंटरप्रिटेशंस बन रही हैं। तो अगर आप इस तरह से डॉक्यूमेंट में लिखेंगे तो क्या है, आपने वही बता रही हूँ बात कि डॉक्यूमेंट इस तरह लिखना है कि हर एक लेवल का स्टेक होल्डर जो है ना वो उसको अंडरस्टैंड कर सके, डेवलपर भी समझ रहा हो, डिजाइनर भी समझ रहा हो, हर तरह के लोग उसको समझ रहे हो। तो अगर आप इस तरह की इन चीजों का ख्याल नहीं रखेंगे तो क्या मसला हो जाएगा, वो यही होगा कि हर बंदा अपने हिसाब से उसको इंटरप्रेट कर रहा होगा। अब दो तरह की एम्बिग्विटीज होती हैं, तो उनमें दोनों हैं एक ही तरह की, मगर छोटा सा फर्क है, बिल्कुल स्लाइट सा फर्क है, आराम से समझाती हूँ आपको समझ आ जाएगा। एक होती है कॉन्सेप्चुअल एम्बिग्विटी और एक होती है ऑडियंस एम्बिग्विटी। जो कॉन्सेप्चुअल एम्बिग्विटी होती है ना, वो जैसे वर्ड के ऊपर फोकस करें, कॉन्सेप्चुअल, कि जो जुमला आपने लिखा हुआ है ना, उस जुमले के अंदर कॉन्सेप्चुअली प्रॉब्लम है जिसकी वजह से ना एम्बिगुटी पैदा हो रही है। यानी कि वो जुमला इस तरह लिखा हुआ है कि वो खुद जो है ना कॉन्सेप्चुअली एम्बिगुअस है, जिससे क्या है कि जो पढ़ेगा वो कंफ्यूज ही होगा, कंफ्यूज होगा। जैसे लिखा हुआ है सिस्टम शैल बी फास्ट, अब मेरे लिए फास्ट कुछ और है, आपके लिए फास्ट कुछ और है। मैं कहती हूँ सिस्टम शैल बी एफिशिएंट, मेरे लिए एफिशिएंसी का मेयार कुछ है, आपके लिए एफिशिएंसी का मेयार कुछ है, ठीक है। बिल्कुल एम्बिगुटी है ये चीज कि एक चीज के ना मल्टीपल मतलब निकले। अब ये देखें, ये जुमला जो है ना ये कॉन्सेप्चुअली एम्बिगुअस है। क्यों? क्योंकि फास्ट, कितना फास्ट क्या चाहते हैं आप, it's a matter of the statement constraint, ठीक है। क्या अब जो स्टेटमेंट है वो जो है ना वो क्या, किस तरह से जो है ना उसको इंटरप्रेट किया जा रहा है। तो सिस्टम शैल बी फास्ट, वो हर एक बंदा उसको मुख्तलिफ तरह से जो है ना वो समझेगा। तो फास्ट को भी आपने एम्बिगुअस नहीं छोड़ना, फास्ट को भी बताना है कि कितनी देर में रिस्पॉन्स आ जाए, वो कंप्लीट बात लिखनी है आपने, ठीक है। फास्ट का क्या मतलब है कि जब भी आप बटन प्रेस करें विद इन फाइव मिली सेकेंड जो है ना सिस्टम रिस्पॉन्स जनरेट कर दे। तो अब ये जब आपने लिखा है ना फाइव मिली सेकेंड के अंदर सिस्टम रिस्पॉन्स जनरेट कर दे, अब बात समझ आती है कि आप फास्ट किसको कह रहे हैं। तो जब इसको टेस्टर टेस्ट करेगा, अब फॉर एग्जाम्पल अगर आपने इसको लिखा हो सिस्टम शैल बी फास्ट, अब अगर लेट सपोज मेरे लिए फास्ट ये है कि दस सेकंड के अंदर जवाब आ जाए, मैंने उसको टेस्ट कर लिया जी दस सेकंड के लिए, क्लाइंट के पास गए हैं, क्लाइंट कह रहे हैं इसका तो दस सेकंड में बैठा रहूं, मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा था कि पांच सेकंड के अंदर जवाब आ जाए। तो आपको ये बात समझ आ रही है? इस फास्ट को भी आपने ना कहीं पे ये इस तरह डॉटेड लाइन नहीं छोड़नी कि उसके जो है ना वो कोई एम्बिगुटी क्रिएट हो रही हो, जुमले के अंदर कोई कॉन्सेप्चुअली आपने एम्बिगुटी नहीं छोड़नी। अब चलते हैं आगे, that is audience ambiguity. Audience ambiguity का क्या मतलब है? जुमला लिखा हुआ इस तरह है कि उसके जो है ना वो दो चार मतलब निकल रहे हैं, यानी कि जो इंसान उसको पढ़ रहा है ना उसको एक अपना ही मतलब नजर आ रहा है उसमें। जुमला लिखा हुआ पूरा है मगर क्या है कि उसके मतलब मुख्तलिफ हैं। जैसे for example Mary had a little lamb, अब इसका कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैरी जो है उसका लिटिल लैम्ब, मैरी का लैम्ब जो है वो पेट है, यानी कि मैरी कोई लड़की है या मैरी कोई बकरी है जिसका जो बेबी है वो लैम्ब है, कि does it mean she gave birth to one, does it mean she kept one as a pet, यानी कि अगर मैरी इंसान है तो फिर वो एक पेट है, अगर मैरी एक बकरी है तो फिर वो उसका औलाद है। ये बात समझ आई है आपको? जुमला आपने लिखा है मगर वो इतना एम्बिगुअस है कि आपके जो डिफरेंट लोग हैं ना उसको मुख्तलिफ तरह से उसको जो है ना वो इंटरप्रेट कर रहे हैं, ठीक है। तो फिर क्या है कि इस चीज को ओवरकम करने के लिए क्या होती है चीज, एक होती है पीयर रिव्यू। पीयर रिव्यू का क्या मतलब है कि डॉक्यूमेंट आए, आप पीयर्स जो है ना सारे बैठ के उसको रिव्यू कर रहे हो, आपके साथ ही रिव्यू कर रहे हैं उसको बैठ के कि इसके अंदर कोई ऐसी प्रॉब्लम तो नहीं। जैसे फॉर एग्जांपल आप अपनी असाइनमेंट्स बनाते हैं, एक्टिविटीज बनाते हैं, ये वो फिर अपने ग्रुप में आप भेजते हैं कि भाई इसको चेक कर लो, इसके अंदर कोई मसला मसाइल तो नहीं नजर आ रहा। फिर सारे उसको क्या करते हैं, इंडिपेंडेंटली उसको जो है ना रिव्यू करते हैं, वेरीफाई करते हैं और उसके बाद उसके ऊपर जो है ना वो एक फीडबैक देते हैं। तो फिर ये जो एम्बिग्यूटीज है ना ये आपके जो है ना पीयर रिव्यू से भी जो है ना वो रिमूव हो जाती होती हैं। Okay, if this is clear let's move forward. अच्छा, मैं आपको बात बता रही थी कि जो नेचुरल लैंग्वेज है ना वो उसके अंदर बहुत ख्याल करना पड़ता है जब आपने Requirements लिखनी हो। क्यों? क्योंकि जब एक ही बात है और वो कॉमास पे डिपेंडेंट है, फुल स्टॉप पे डिपेंडेंट है, पंक्चुएशंस पे डिपेंडेंट है, तो फिर क्या है उसके मुख्तलिफ मतलब निकल सकते हैं। आपने जैसे वो लॉजिकल ऑपरेशंस पढ़े हैं आपने, एंड और नॉट, वो जो लॉजिकल गेट्स होते हैं या लॉजिकल ऑपरेटर्स पढ़े हैं ना आपने, उसमें पढ़े होंगे, आईटीसी में भी पढ़े होंगे आपने, किसी ना किसी कोर्स में जरूर पढ़े पढ़े मैंने, बस जिंदाबाद हो गया। तो अब अगर फॉर एग्जांपल आप ये देखें Requirement लिखी है, मैथ में पढ़े हैं, चलो वेरी गुड हो गया। अगर देखें जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे Requirement एक लिखी हुई है कि जी for up to 12 aircraft the small display format shall be used, otherwise large display display format will be used. कि अगर 12 साइज तक का एयरक्राफ्ट है ना तो उसके अंदर स्मॉल डिस्प्ले जो है ना यूज होगा और उससे बड़े जो होंगे उनके लिए लार्ज डिस्प्ले फॉर्मेट यूज होगा। अब आगे देखें, aircraft that are non friendly have an unknown mission और the potential to enter restricted area that will generate an alarm within five minutes shall raise an alert. ठीक है, अब आप आगे देखें, ये जो Requirement लिखी हुई है ना, aircraft that are non friendly and have a known mission और ब्ला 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 ब्ला। अब अगर इसके आप कॉम्बिनेशंस बना के देखें ना तो ये एक तो जुमला बहुत बड़ा है, ठीक है। Requirements में जब आप लिखते हैं ना software requirements, फीचर्स के बाद software requirements जब लिखते हैं तो कोशिश होती है जुमला जो है ना वो इतने साइज का हो कि उसका एक ही मतलब निकल रहा हो, दो चार जुमलों को मिक्स ना करें, उससे क्या होगा, कंफ्यूजन बढ़ेगी। जैसे यहाँ पे ये मसला हो रहा है, देखिए नीचे दो इंटरप्रिटेशन इसकी बनती हैं, aircraft that are either non friendly and have an unknown mission और the potential to enter restricted air space will within, क्या लिखा हुआ है, with five minutes shall raise an alert. ठीक है, फिर आगे क्या बनती है एक interpretation, aircraft that are non friendly and either have an unknown mission और the potential to enter restricted space with five minutes alarm shall be raised. तो अब ये बात समझ आई है आपको कि ऊपर वाले जुमले की जो है ना वो नीचे जो है ना वो दो इंटरप्रिटेशंस बन रही हैं। तो अब इसका क्या मतलब है, दो इंटरप्रिटेशंस बन रही हैं तो जब इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा तो वो इम्प्लीमेंट भी जो है ना वो ठीक नहीं किया जाएगा। तो इसलिए आपने जो है ना इस बात का बहुत ख्याल रखा। अच्छा, तो ये बात आपको समझ आ गई है यहाँ तक जो मैं कह रही थी कि अब आपने जो है ना वो नेचुरल लैंग्वेज में जो कॉम्बिनेशनल किस्म की स्टेटमेंट्स है ना इसके ऊपर आपने जो है ना बहुत फोकस करना है कि बहुत बड़ा जुमला होगा तो उसकी इंटरप्रिटेशन जो है ना वो इसी तरह मुख्तलिफ किस्म की बनेंगी।
ओके फाइन, आगे चलते हैं। अब क्या है कि एम्बिग्विटी की चेकलिस्ट, किन किन लफ्जों को आप अवॉइड करें अपने Requirements की, जब आप software requirement specification लिख रहे हैं, फीचर से आगे जब आप सिस्टम की स्पेसिफिकेशंस लिख रहे हैं, आप किन किन चीजों को अवॉइड करें। इनकम्प्लीट वर्ड ना लिखें, जैसे फॉर एग्जांपल इटसेट्रा, कि हाँ जी सिस्टम के अंदर आप क्या क्या एंटर करेंगे, user name, password, first name, last name, etcetera. पूरी कंप्लीट बात बताएं कि एंट्री क्या क्या कर रहे हैं, वगैरह वगैरह का मतलब बहुत वगैरह वगैरह बनता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपकी मम्मा जो है ना आपको कहती हैं मार्केट से ये लेके आना है, दूध लाने, अंडे लाने और इटसेट्रा। अब इटसेट्रा में तो आप पर्दे भी खरीद के ले जाएंगे, <laughs> इटसेट्रा में तो आप जो है ना वो जनरेटर भी खरीद के ले जाएंगे। तो क्या है कि इटसेट्रा नहीं छोड़ना कहीं पे, आपने क्लियर कंसाइज कंप्लीट बात लिखनी है। इस तरह के फ्रेजेस को अवॉइड करना है, जनरली, नॉर्मली, ठीक है, ये जो वर्ड्स हैं ये भी वेग वर्ड्स होते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद ऐसे वर्ड जैसे ऑलवेज, ऑल, एवरी, नेवर, इनको भी कोशिश करें कि अवॉइड करें, ठीक है, क्योंकि इनका भी कुछ पता नहीं चल रहा होता कि ऑलवेज मतलब कितना, कितना फ्रीक्वेंट, कुछ पता नहीं चल रहा। पैसिव वॉइस वर्ड्स यूज ना करें, ये बात मैंने आपको यूज केसेस पढ़ाते हुए भी मैंने आपको बताई थी। पैसिव वॉइस का क्या मतलब है, क्योंकि पैसिव वॉइस में पता नहीं होता कौन कर रहा है, क्या कर रहा है। तो जैसे for example counter is set, कुछ पता नहीं किसने काउंटर सेट किया है, बाकायदा लिखे operator will set the counter, पता चल रहा है कि ऑपरेटर ने जो है ना काउंटर सेट किया है, ठीक है। प्रोनाउन ना यूज करें, it will do this, it will save this, who will, पूरा जुमला लिखें, system will save the information. अगर लिखेंगे ना it will save the information तो वो ठीक नहीं है काम। फिर उसके बाद कंपैरेटिव स्टेटमेंट्स लिखने पर परहेज करें कि अर्लीएस्ट हो जाएगा काम, लेटेस्ट हो जाएगा, हाईएस्ट प्रायोरिटी पे हो जाएगा, ये वाली भी चीजें जो है ना कंपैरेटिव वर्ड्स, ये भी आप अवॉइड करें। ये बात समझ आई है आपको सारों को? एम्बिगुअस, एम्बिग्विटी क्रिएट करते हैं ये अल्फाज आपके डॉक्यूमेंट के अंदर। ओके, हाँ जी, रैंकिंग, ये बात आपने उसमें भी पढ़ी होगी, अभी आप विजन डॉक्यूमेंट में भी कर रहे थे, रैंक किया आपने, हाँ जी, कौन सा फीचर बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन सा फीचर पहले वर्जन में देना है, कौन सा फीचर दूसरे वर्जन में देना है, कौन सा फीचर तीसरे वर्जन में देना है, ठीक है। तो ये वाला जो है ना कॉन्सेप्ट रैंकिंग के साथ है। Requirements प्रायोरिटाइजेशन का कॉन्सेप्ट ने आपने पढ़ा होगा कि इसी बेस पे आपकी Requirements प्रायोरिटाइज होती हैं, कौन कौन से फीचर्स की हाईएस्ट प्रायोरिटी है, कौन कौन से फीचर्स की मीडियम प्रायोरिटी है, कौन कौन से फीचर्स की लो प्रायोरिटी है, जो अगर हम फॉर एग्जांपल किसी फाइनल वर्जन में के बाद भी अगर इंप्लीमेंट करके दे देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मगर हाईएस्ट प्रायोरिटी वाले फीचर्स को आपने पहले इंप्लीमेंट करके देना है। तो ये वो सब रैंकिंग के उसमें आपके ना आते हैं। वेरीफाइएबल, वेरीफाइएबल का क्या मतलब है? टेस्टेबल, कि आपकी जो Requirements है ना वो टेस्ट की जा सके। अब जैसे फॉर एग्जांपल आपने लिखा हो कि वो जो पीछे हमने एग्जांपल देखी थी सिस्टम शैल बी फास्ट, अब आप मुझे बताएं, वो मैंने एग्जांपल उधर दे भी दी थी आपको वो कस्टमर वाली, कि क्या ये टेस्ट हो सकता है?
तो क्या है कि अब जो है ना वो कंप्लीट नहीं है। क्यों? क्योंकि मेरे लिए फास्ट कुछ और है, आपके लिए फास्ट कुछ और है, क्लाइंट के लिए फास्ट कुछ और है, डेवलपर के लिए फास्ट कुछ और है। तो जैसे फॉर एग्जांपल अब यहाँ पे देखें एग्जांपल क्या लिखी हुई है, the car shall have power brakes, the car should come to a full stop from 60 miles per hour within 5 seconds, the power brake shall fully engage with 4 lbs of pressure applied to the brake pedal. हाँ जी, अब मुझे बताएं, car shall have a power brake, एक ये Requirement लिखने का तरीका है और दो नीचे लिखी हुई है। मुझे बताएं कौन सा वर्जन टेस्टेबल है? सेकंड एंड थर्ड वाले को आप टेस्ट कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो बहुत डिटेल में लिखा हुआ है कि 60 miles per hour within 5 second में अगर जो है ना वो ब्रेक लग जाती है तो क्या है कि उसको टेस्ट किया जा सकता है, ऊपर वाली को टेस्ट नहीं किया जा सकता। ट्रेसेबल Requirement ट्रेसेबिलिटी जो टॉपिक था कुछ बच्चों का, ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। ट्रेसेबिलिटी हमेशा किस चीज को वेरीफाई करती है कि are you on a right track और नॉट। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने अभी आपको एग्जाम्पल दी थी थोड़ी देर पहले कि तीन डॉक्यूमेंट बने हुए हैं Requirement से रिलेटेड, एक यूज केसेस बनाए हुए हैं आपने, एक आपने जो है वो ये software requirement specification and features लिखे हुए हैं, और एक आपने जो है ना वो एक्टिविटी डायग्राम बनाई हुई है। जो आपके यूज केसेस हैं उसमें आपने लिखा हुआ है कि यूनिक पिन जो है ना वो एंटर करेगा यूजर तो जो है ना कैश विड्रॉ करेगा। जो आपके Software Requirement Specification है उधर ये चीज गायब हो गई है। जब आपने वो विड्रॉ अमाउंट का जो है ना यूज केस का आपने जो है ना Software Requirement Specification लिखी है, और फिर एक्टिविटी डायग्राम में आ गया कि दो दफा पिन जो है ना वेरीफाई होगी, यानी कि एक दफा पिन एंटर करेगा उसके बाद उसे दोबारा एंटर करना पड़ेगा। अब मुझे एक बात बताएं, ये क्या ठीक लिखा है आपने काम? एक जगह कुछ लिखा है, दूसरी जगह कुछ लिखा है, तीसरी जगह कुछ लिखा है, ये ठीक नहीं लिखा। तो क्या है ट्रेसेबिलिटी आपको किस चीज को इनेबल करती है कि आप जो है ना वो उसके सोर्स से अपने Requirement को जो है ना वो आप क्या कर सकें, वेरीफाई कर सकें। यानी कि traceability mapping, exactly it's a mapping of requirements from a source to its destination, या उसकी डेस्टिनेशन से उसकी सोर्स की तरफ जो है ना वो क्या है, उसकी ट्रेसेबिलिटी है। और ट्रेसेबिलिटी कैसे अचीव की जाती है? यूनिकली नंबर से, यूनिक आइडेंटिफायर से। आपने नोट किया होगा यूज केसेस के भी नंबर्स होते हैं, एक्टिविटी डायग्राम्स के भी नंबर्स होते हैं, फीचर्स और Software Requirements में नंबर्स होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपने देखा था अभी 1 लिखा हुआ था यूजर Requirement और नीचे क्या आ रहा था 1.1, 1.2, 1.3। इसका क्या मतलब है कि अगर 1.3 का जो है वो आगे कोड हुआ है तो आप जाके उसको कम से कम टेस्ट कर सकें कि ये जो अभी कोड की है मैंने फीचर 1.1, सॉरी Requirement मैंने जो कोड की है ये पीछे इसी तरह लिखी हुई थी। अगर आप नई नंबर लगाएंगे तो क्या होगा, आपको पता ही नहीं होना कि इसको जाके मैंने ढूंढना कहाँ है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको एग्जाम्पल दी थी ना, मेले में अगर कोई बच्चा खो गया है तो आपने ऐलान कराना है कि ये किसी का बच्चा खो गया है, तो आप अब उसको कैसे उसके माँ बाप को ढूंढेंगे?
मैसअप हो जाएगा एग्जैक्टली। तो आपको उसके साथ उसका एक आइडेंटिफायर लगाना पड़ेगा, उस बच्चे का नाम, उसके अब्बा का नाम, और फिर आप ऐलान कराएंगे तो फिर चांसेस हैं कि आपको उसका जो है ना वालिद बच्चे का मिल जाए। मगर अगर उसके साथ कोई आइडेंटिफायर नहीं लगा होगा तो वो बहुत मुश्किल है कि उसके जो है ना आबा अजदाद आपको जो है ना वो मिल सके। अंडरस्टैंडेबल Requirement जो है वो क्या हो, समझ आ रही हो, ठीक है। तो क्या है कि अंडरस्टैंडेबिलिटी का कि यूजर और डेवलपर जो दोनों पार्टीज हैं वो उसको समझ सकें और उसको फिर क्या हो वो इम्प्लीमेंट की जा सके, अंडरस्टैंडेबिलिटी। अच्छा, बात हो रही थी दो लेवल पे, completeness, statement level and collection level. अच्छा, Statement Level क्या है? जैसे आपके नाम से ही आपको पता चल रहा है, Statement Level, statement one, statement two, statement three, statement four, जितनी भी स्टेटमेंट्स हैं, जैसे वो जैसे पीछे हम बातें कर रहे थे 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, ये जितनी स्टेटमेंट्स हैं ये सब की सब क्या हो, कंप्लीट भी हो, वेरीफाइएबल भी हो, टेस्टेबल भी हो, अंडरस्टैंडेबल भी हो, ट्रेसेबल भी हो, इसके अंदर वो सारे जो फ्लेवर्स हैं ना वो मौजूद हों। ये इंडिविजुअल Statement Level है। और Collection Level का क्या मतलब है, आपको पता है कि फिर एक ओवरऑल डॉक्यूमेंट बनता है। जैसे मैंने आपको क्या बताया था, अभी हम SRS के अंदर मुख्तलिफ चीजें बना रहे हैं प्रोजेक्ट में। आपने बिजनेस मॉडलिंग की, आप अभी जो है ना विजन डॉक्यूमेंट बनाया आपने, नेक्स्ट आपके यूज केसेस आ रहे हैं, फिर आपका जो है वो फीचर्स और software requirements आ जाएंगे, फिर आपका सप्लीमेंट्री स्पेसिफिकेशन आ जाएगा, फिर आप क्या है एक फाइनल रिपोर्ट जमा कराएंगे जिसके अंदर ये सारे डॉक्यूमेंट आप मुझे अटैच करके जमा कराएंगे। वो वो जो कॉम्पैक्ट रिपोर्ट होगी उसको हम क्या कहते हैं, हम उसको कहते हैं SRS। तो वो Collection Level है, ठीक है। वो जो आपने पूरी रिपोर्ट बनाई है ना वो एक Collection Level है कि उस लेवल पे भी आपने जो है ना ट्रेसेबिलिटी का ख्याल करना है। फिगर्स के नंबर्स हों, जैसे मैंने अभी आपको रिपोर्ट में इस दफा कहा था, टेबल ऑफ कंटेंट्स हों, फिगर्स के नंबर हों, टेबल्स की कैप्शंस हों, ठीक है, पेज के नंबर्स हों, बाकायदा अगर फिगर आपने जो है वो कहीं पे आ, डाली हुई है तो वो उसका जो रेफरेंस, उसको रेफर किया गया हो टेक्स्ट के अंदर, उसका बाकायदा रेफरेंस हो, तो ये सब क्या है, ये Collection Level मैं कह रही हूँ कि ये सब क्या है, कंप्लीटनेस है। Statement Level का तो आपने जो ख्याल रखना है सो रखना है, Collection Level का भी आपने ख्याल रखना है कंप्लीटनेस का। I hope I am clear in this concept. Okay, अब कंप्लीटनेस का आपने फंक्शनल Requirement में भी और नॉन फंक्शनल Requirement में भी आपने ख्याल रखना है, ठीक है। जैसे आपको पता है कि ये जो परफॉर्मेंस है, यूजेबिलिटी है, ये रिलायबिलिटी है, ये सब क्या है आपके नॉन फंक्शनल Requirements हैं, ठीक है। तो अभी जैसे हमने देखा था कि सिस्टम शैल बी फास्ट, ठीक है, तो वो क्या था, वो एक नॉन फंक्शनल Requirement है ना, परफॉर्मेंस से रिलेटेड है ना कि सिस्टम फास्ट होगा, कि जल्दी रिजल्ट देगा। तो ये आपको अच्छी तरह पता है कि एटीएम से अगर आपने पैसे निकलवाने हैं, मैं आपको आगे वैसे हमारा टॉपिक नेक्स्ट टॉपिक है इंशाल्लाह हमारा एनएफआरस का, मगर फिर भी मैं आपको एग्जांपल दे देती हूँ फंक्शनल Requirement और नॉन फंक्शनल Requirement का फर्क, कि आपका जो है ना एक Requirement है फंक्शनल Requirement के एटीएम से एटीएम से जो है ना पैसे विड्रॉ होंगे, दो मशीनें आमने सामने लगी हुई हैं, एक एटीएम मशीन और दूसरी एटीएम मशीन, एक एचबीएल की लगी हुई है और एक यूबीएल की लगी हुई है, ठीक है। जो Requirement है, फंक्शनल Requirement क्या है कि एटीएम मशीन से पैसे विड्रॉ होंगे, दोनों मशीनें पैसे विड्रॉ कर रही हैं, मगर पैसे कितनी जल्दी विड्रॉ हो रहे हैं, that is a additional information, जिसको आप क्या कहते हैं, बिहेवियरल इंफॉर्मेशन, कि वो कितने अच्छे तरीके से बिहेव कर रहा है, that is your performance. Machine ये भी, अ, पैसे डिस्पेंस कर रही है, म-, मशीन, अ, ऑपोजिट वाली भी मश-, पैसे डिस्पेंस कर रही है, मगर कौन ज्यादा क्विकली पैसे डिस्पेंस कर रही है ये चीज मैटर करता है, परफॉर्मेंस किसकी अच्छी है। एक जो है वो पांच मिनट आपको इंतजार करना पड़ता है, आप गिच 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 पीछे जो है ना वो मशीन गिच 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 लगी हुई है, और एक ने ऐसे सुपरसोनिक विद इन थ्री सेकंड्स आपको जो है ना वो पैसे निकाल के दे दिए। आप किस पे जाएंगे? जिसने आपको क्विकली पैसे निकाल के दे दिए हैं। काम दोनों ही कर रहे हैं, ठीक है। तो आपने जब कंप्लीटनेस का ख्याल रखना है ना सिर्फ फंक्शनल Requirements में बल्कि नॉन फंक्शनल Requirements में भी। तो फिर वो जो एग्जाम्पल थी हमारे पास कि सिस्टम शैल बी फास्ट, वो एक नॉन फंक्शनल Requirement है। तो उसको जो है लिखने का तरीका फिर क्या है कि, अ, प्रॉपर पूरी बात लिखनी है कि 90% of all the transaction will have a response time less than 3 second. तो इसका क्या मतलब है कि जो नॉन फंक्शनल Requirements भी हैं उनको भी जब आपने स्पेसिफाई करना है कंप्लीट बात लिखनी है, कहीं पे कोई ऐसी डॉटेड लाइन नहीं छोड़नी जहां पे भी कोई चांसेस हों, ए, कोई दो राय होने के, कोई, कोई, अ, एम्बिग्विटी क्रिएट होने के, ठीक है। तो फंक्शनल Requirements में तो आपने करना ही करना है। ओके, उसके बाद हम आगे चलते हैं, अ, कंसिस्टेंस, कंसिस्टेंसी, ठीक है। जैसे बात करते हैं ना यार इस बंदे की पर्सनैलिटी बड़ी कोई कंसिस्टेंट पर्सनैलिटी है, इसका क्या मतलब है? वो जो बंदा कहता है वो करता है। जैसे अगर मैं आपको कहती हूँ जी, आ, नमाज पढ़ा करो, ठीक है, मैं अगर खुद नमाज नहीं पढ़ती होंगी और आपको मैं कह रही हूँ तो मेरी कंसिस्टेंट पर्सनैलिटी नहीं है, ठीक है। तो कंसिस्टेंट का क्या मतलब है, जो बात एक जगह कर रहे हैं ना वही बात आप आगे करें, अपनी बात से फिर ना जाएं आप। यानी कि अगर मैंने आपको ये बात कही है कि जी मैं लेट सपोज आपको जो है ना वो पूरी क्लास को, अ, जो है ना वो, अ, कह लें कि पांच पांच नंबर एक्स्ट्रा दे रही हूँ पूरे सेमेस्टर में, अब क्या है मैंने जो है ना जब फाइनल इवेल्युएशन किया तो मैंने ये नहीं किया। अब ये क्या है <laughs> ये क्या है, मैं अपनी बात से फिर गई हूँ, मेरा जो, मेरा बिहेवियर कंसिस्टेंट नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे लिखा हुआ है कि ऑल एम्प्लॉयज, एक जगह लिखा है मैंने क्या कि all employees who are 65 और older at the end of a calendar year shall receive a bonus of $1000। तो अब क्या है, एक और जगह जो है वो बात क्या मैं लिख रही हूँ कि all employees with 10 years और more of service at the end of a calendar year they will receive bonus of $500। तो अब ये देखें ये कंसिस्टेंट नहीं है बात। मैंने हो सकता है यूज केसेस में ये बात लिखी हो $1000 और software Requirement Specification का डॉक्यूमेंट यानी कि फीचर्स और software Requirement सिस्टम Specification जब मैं लिख रही हूँ तो मैंने वहां पे उसको क्या कर दिया $500, और उसके बाद जब मैंने एक्टिविटी डायग्राम बनाई है वहां पे मैंने पता नहीं $1200 कर दिया। तो क्या हुआ, अब ये जब मैंने ट्रेस किया तो मुझे पता चला कि ये कंसिस्टेंट बिहेवियर नहीं है। ये बात समझ आई है आप सबको? एग्जाम्पल समझ आई है सब बच्चों को कि Requirements का हर पार्ट जो है ना, पूरा डॉक्यूमेंट वो एक ही बात जो है ना वो क्या है, वो, अ, रिप्रेजेंट कर रहा हो। मॉडिफाइबिलिटी। अच्छा, अब अगर फॉर एग्जांपल, अ, मॉडिफाइबिलिटी की बात क्या है कि आपने अगर इन चीजों का ख्याल नहीं रखा हुआ, ये आप मुझे क्वेश्चन का आंसर ये आप लोगों ने मुझे देना है, ठीक है, कि अगर आपने नंबरिंग का ख्याल नहीं रखा हुआ, आपने कंसिस्टेंसी का ख्याल नहीं रखा हुआ, आपने, अम, वेरीफाइबिलिटी का ख्याल नहीं रखा हुआ, तो मुझे एक बात बताएं, आपको पता है कि मॉडिफाई भी करना पड़ सकता है चीज को। आपकी क्लाइंट के साथ मीटिंग हुई, क्लाइंट ने जो है ना आपको मजीद, अ, जो है ना इंफॉर्मेशन क्लियर हुई, तो अब आपको क्या है आगे पीछे चीजों को मॉडिफाई करना पड़ सकता है, ठीक है, समझ ही नहीं आएगी, खुद कंफ्यूज हो जाएंगे। एग्जैक्टली, जब आपको बदलना पड़ेगा ना कुछ, आपने ना नंबरिंग सही रखी हुई है, ना आपने उसका कोई स्ट्रक्चर ठीक रखा हुआ है डॉक्यूमेंट का, तो जब आपको बदलना पड़ेगा ना आप खुद कंफ्यूज हो जाएंगे कि, कि क्या उसे कहना चाहिए, कि किस कन तो फड़िए ते किस कन तो ना फड़िए, मिक्स हो जाएगा, सब मिक्स मसाला हो जाना है, आपको कुछ समझ नहीं आना, आपने पंथला जाना है इन देसी जुबान कि आपको समझ ही नहीं आनी है क्या आप जो है ना वो किसको रोए और किसको पीटे, ये हाल हो जाना है आपका। इसलिए चीजों को जो है ना वो बहुत क्रॉस रेफरेंस नंबर, इसीलिए तो मैं आपको इतना जो है ना मैं टफ टाइम देती हूँ आपके डॉक्यूमेंट के ऊपर कि ये चीजों को ख्याल करो, रेफरेंसिंग करो, अपना फिगर्स के कैप्शंस दो, टेबल्स को कैप्शंस दो, फॉर्मेटिंग का ख्याल करो। तो एक अच्छा डॉक्यूमेंट जो फॉर्मेट हुआ होता है वो उसकी जो है ना टोरें ही मुख्तलिफ होती हैं, ठीक है। ये सब इसी वजह से मैं कहती हूँ, आप लोगों के पीछे पड़ी रहती हूँ। <clears throat> चलो जी, sharpen your skills now, exercise time. अच्छा, अब इसका कतई ये मतलब नहीं है कि आप जंपिंग जैक्स शुरू कर दें। एक्सरसाइज का मतलब ये है कि अब हम ना एग्जांपल्स देखेंगे अच्छी Requirements और बुरी Requirements की। एग्जांपल नंबर वन, Requirement लिखी हुई है कि the product shall provide status messages. अब इसमें से प्रॉब्लम आपने मुझे निकाल निकाल के बताने हैं, ठीक है। Product shall provide status messages at regular intervals not less than every 60 seconds. हाँ जी, अब आपने मुझे बताना है कि इस Requirement के अंदर क्या प्रॉब्लम्स हैं, आपको क्या फील होता है। प्रॉब्लम्स देखें इसके अंदर क्या है। Requirement is incomplete, जैसे आप कह रहे हैं कि कौन से स्टेटस मैसेजेस एंड वो how they are suppose to be displayed to the user, ठीक है। तो क्या है इसके अंदर बहुत सारी एम्बिग्विटीज भी हैं। कौन कौन सी, what part of the product are we talking about, is the interval between status message really supposed to be at least 60 second or showing a new message every 10 years is okay? ठीक है, कम से कम बताया, ज्यादा से ज्यादा का नहीं बताया। Perhaps the intent is to have no more than 60 second elapsed between messages within. Would 1 millisecond be too short? The word every just confuses the issue. As a result of these problem, the requirement is not verifiable. ठीक है, तो ये बात एडमिट करते हैं आप कि इन सारे प्रॉब्लम की वजह से अब Requirement वेरीफाइबल भी नहीं है। Do you agree कि इसको टेस्ट भी नहीं कर सकते क्योंकि चीजें ही एम्बिगुअस हैं? बिल्कुल ठीक है, शाबाश। चलो जी नेक्स्ट एग्जांपल, अब गुड वे ऑफ राइटिंग क्या था इसका? फीचर लिखते हैं फीचर वन, यानी कि User Level Requirement लिखते हैं status message. Requirement 1.1, the background task manager shall display set status messages in a designated area of the user interface and interval of 60 plus or minus 10 seconds. Requirement 1.2, if background task processing is pro- progressing normally, the percentage of the background task processing that has been completed shall be displayed. Requirement 1.3, a message shall be displayed when the background task is completed. Requirement 1.4, an error message shall be displayed if the background task has stalled. तो ये बेटर वे ऑफ राइटिंग है कि नहीं है? क्यों? क्योंकि ये सब जो है वो क्या है, टेस्टेबल भी हैं और ये वेरीफाइबल भी हैं और ये कंप्लीट भी हैं। चलें अब इसको पढ़ें, Requirement नंबर 2, इसके अंदर आपने बताना है कि इसके अंदर आपको क्या प्रॉब्लम फील हो रहे हैं। ओपन हो रहा है और आपने Requirement क्या दी है कि सिस्टम जो है ना वो अलार्म डिस्प्ले करेगा। अब इसका जो है ना बेटर वे ऑफ राइटिंग क्या होना चाहिए था कि the system shall play the sound, ठीक है, अलार्म बकायदा बताया कौन सा alarm, once at the highest volume setting in the main speaker of the building when the door opens. तो क्या है कि इसको लिखने का एक बेहतरीन तरीका क्या है कि आप ये भी बताएं कि अलार्म कौन सा और कहाँ पे किस पैटर्न पे जो है वो डिस्प्ले होगा बिल्डिंग में। इसी तरह की एक और एग्जांपल है, the system shall respond quickly to user interaction. अब वहां पे भी यही प्रॉब्लम है कि क्विकली का कुछ पता नहीं कि कितना क्विकली, तो इसको बेटर वे ऑफ राइटिंग क्या है कि system shall respond to user interaction within maximum 2 seconds, minimum 0.2 seconds, average 1 second with a CPU load of 0.5. So is it verifiable or testable or not? Now, requirement 5 in a better version. What do you say? Is it a, a more tes-, uh, testable version of, um, requirement or, uh, the, um, previous one was the better? Next, आगे भी कुछ requirements लिखी हुई हैं। Requirement 6 लिखी है, there are 4 classes of users in the system: maintainer, administrator, normal user, guest. 7 क्या लिखी है कि requirement, uh, guest user is able to enter areas X1, X2 and X3. R8 क्या लिखी हुई है, normal user is able to enter all areas in the building. Requirement 9 क्या लिखी हुई है, an administrator is a normal user who also have the right to add or modify or delete user in the system. Requirement 10 क्या लिखी हुई है, maintainer is a guest who is also able to enter area X99 and perform backups, view system logs and add, modify, delete user. देखें पहले उसने सारे बताए हैं कि कौन-कौन से यूजर्स हैं, फिर बताया है गेस्ट यूजर जो है वो कहाँ कहाँ क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी परफॉर्म कर सकता है, नॉर्मल यूजर क्या कर सकता है, एडमिनिस्ट्रेटर के पास नॉर्मल यूजर से एक्स्ट्रा थोड़ी सी, अ, जो है ना राइट्स हैं, मेंटेनर भी एक गेस्ट है मगर उसके पास क्या है कि कुछ और किस्म के राइट्स हैं। तो इस तरह से आपने क्या है कि पूरी डिटेल हर एक बात जो है ना वो डॉक्यूमेंट में मेंशन करनी होती है।
अब Requirement 11 क्या है कि when the user enters a correct code the door shall open, ठीक है। अब इसको लिखने का बेटर वर्जन क्या है कि when the user enters the code associated with him or her on the keypad K2, the door D2 shall unlock and remain unlocked for 30 seconds, ठीक है। तो क्या है कि आपने जो है वो इसको मजीद इन अ बेटर वे आपने पूरी डिटेलिंग कर दी है।